नमस्कार, आप देख रहे हैं khabar29 और मैं हूं आपके साथ कंचन। भारत सरकार किसानों की दशा और दिशा सुधारने के लिए नए नए कानून बनाती है, जिससे किसानों की आर्थिक स्थिति सुदृढ़ हो सके। गांव और किसान के विकास के लिए पंचायती राज का गठन किया गया है, जिसमें ग्राम पंचायतों को एजेंसी बनाकर वित्तीय हरण का भी अधिकार दिया गया। ग्राम पंचायतों द्वारा ग्राम के विकास हेतु ग्राम सभा में प्रस्ताव लाकर सड़क, सिंचाई, नाली का स्वयं निर्माण करा सकती है। विश्वस्त सूत्रों से पता चला है कि ग्राम पंचायत रेउसा द्वारा योगेश यादव निवासी ग्राम पंचायत खमरौद, जिनकी भूमि ग्राम पंचायत रेउसा में खसरा नंबर 728 और 727 पर है, योगेश यादव के घर पर न होने के कारण उनके परिवार को डरा धमकाकर कि अगर स्टॉप डैम हेतु अपना जमीन नहीं दोगे तो शासन के मिलने वाली सभी योजनाओं का लाभ तुम्हें कभी नहीं मिलेगा। इस प्रकार ठेकेदार द्वारा डराकर योगेश यादव की जमीन पर अवैध रूप से स्टॉप डैम का निर्माण कराया गया। इनका कहना है कि इस संबंध में जनपद कोतमा सीईओ से बात करनी चाहिए तो उन्होंने कॉल उठाना उचित नहीं समझा।
ये आपकी ज़मीन पे बना हुआ है तो इसके बारे में आप थोड़ा सा बताएँ।
जी। मेरे न रहने पे मैं बाहर रहता था और यहाँ आके पटवारी जो भी आए और ये, ये रेमसा पंचायत के जो भी आए यहाँ बनवाने के लिए, गुड्डू महाराज और क्या बोलते हैं और आए थे यहाँ के के भैया, बोले यहाँ बनने दो, ये सरकारी ज़मीन है।
हम्म, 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 हम्म,
तो ठीक, मेरे भाइयों को चमका के बनवा दिए गया।
हम्म,
जब मैं आया, मैं पटवारी बुलाया कि कहाँ तुम क्या काम करवाए, मेरा खेत फूट गया, मेरा खेत में इतना बड़ा नुकसान हुआ। आके देखा मेरे पट्टे में ये बना है।
हम्म।
मैं कहीं भी कुछ शिकायत करता हूँ, कोई सुनता नहीं।
इसमें आप कहाँ कहाँ शिकायत कर दिए?
मैं बस सीओ साहब को बोले, सीओ साहब बोले एक हफ्ता नहीं एक महीना में हो जाएगा, और अभी तक हुआ नहीं।
हम्म। इससे नुकसान आपको कितना हो रहा है?
ये पूरा मेरा ज़मीन है, आप देख लीजिए नुकसान क्या हो रहा है, आप खुद देख लीजिए।
हम्म, हम्म,
मैं अग-, इस साल इतना खेती कर पाया हूँ, अगले साल कुछ भी नहीं कर पाऊँगा, क्योंकि पूरा बाढ़ यहाँ ना जाके वहाँ जाएगा।
हम्म।
पानी का जो पानी की एक रास्ता है, रास्ते में पानी जाएगा नहीं, क्योंकि टूटा हुआ वहाँ है, तो पानी वहाँ ना जाएगा, वहाँ जाएगा तो मैं खेती कैसे कर पाऊँगा। इस साल आप रेत देख लीजिए कितना रेत डाल दिया है मेरे खेत में।
अभी क्या चाह रहे हैं आप?
अभी मैं इसका जो न्याय हो उचित शासन के द्वारा वो हो, और नहीं हो रहा है तो मैं किसी से और पूछूँगा कि इसका क्या है।
अगर नहीं अभी तक कोई कार्रवाई नहीं होता आप इससे बात क्या करेंगे?
तो मैं कलेक्टर ऑफिस में जाऊंगा, उसके सामने बैठूंगा, जो भी निर्णय लेंगे तो लेंगे, नहीं लेंगे तो मैं क्या कर सकता हूँ, शासन से बढ़ के तो मैं नहीं हूँ।
स्टॉप डैम हमेशा नाले पे बनाया जाता है। ये स्टॉप डैम जो बना है दस लाख का स्टॉप डैम है और ये खेत में बना है, जबकि खेत में बनाने का शासन के द्वारा कोई गाइडलाइन नहीं है। खेत के मेड़ में स्टॉप डैम बनाया गया है जो पूरी तरह से भ्रष्टाचार हुआ है। किसी भी बड़े अधिकारी से अगर इसका जांच करा लिया जाए तो संबंधित ग्राम पंचायत, उपयंत्री और एसडीओ से पूरे राशि का वसूली होगा। चूंकि खेत में स्टॉप डैम बनाने का कोई औचित्य ही नहीं है।
इसको लेके आप क्या कार्रवाई कर रहे हैं?
इसको लेकर हमने अभी तक संबंधित किसान से एक सौ इक्यासी लगवाया था। सीओ साहब को इनके द्वारा लेटर दिलवाया गया। मैंने विधायक जी को भी बताया था इस विषय पे। विधायक जी के संज्ञान में विधायक जी भी हमको आश्वस्त किए थे कि अगर खेत के पट्टेदार को अगर न्याय नहीं मिलता है तो मैं इस बात को विधानसभा में भी उठाऊँगा।
तो अगली कार्रवाई क्या होगी आपकी?
अगली कार्रवाई आप लोगों के माध्यम से हम शासन को सचेत करना चाह रहे हैं। अगर सरकार और शासन पे बैठे जो कलेक्टर साहब हैं, सीओ साहब हैं, अगर ये हम ए, किसान को न्याय नहीं दिलाते हैं तो हम लोग धरना देंगे कलेक्ट्रेट के सामने कि हमारे खेत में हमसे भी ना पूछे कैसे स्टाफ ने बना दिया गया।
भैया ये जब बन रहा था तो आप लोग ध्यान नहीं दिए थे?
मैं था ही नहीं।
भैया लोग जनप्रतिनिधि हैं यहाँ के।
हम लोग रोक लगाने का कोशिश किया, पर चूँकि एजेंसी हम लोगों को न, हम लोगों का बात नहीं माना और जबरदस्ती एजेंसी यहाँ पर निर्माण किया है।
भैया नहीं थे।
उस समय के तत्कालीन secretary Badri Sahu, sub engineer
Bhatnagar.
Bhatnagar, इन्होंने जोर जबरदस्ती करके इसका निर्माण कराया है।